हेलो दोस्तों, dividend and passive income series में आपका बहुत बहुत स्वागत है। हम लोग Coal India का डिविडेंड का एनालिसिस करने वाले हैं। पिछले 11 सालों का हम डिविडेंड हम डिस्कस करेंगे कि Coal India की तरफ से कैसा डिविडेंड आया है, कैसा डिविडेंड ट्रेंड रहा है, डिविडेंड कंसिस्टेंट है या नहीं, बढ़ रहा है, कम हो रहा है, शेयर प्राइस का क्या रिटर्न है जो लॉन्ग टर्म के इन्वेस्टर्स हैं इस सीरीज में। तो सबसे पहले इंपॉर्टेंट डेटा के साथ आपको मैं यहाँ शुरुआत करता हूं। तो आप देख सकते हैं ये 2012 मार्च का ये डेटा है, देख सकते हैं आप 2012 से ये डेटा यहाँ पर आया हुआ है। आप फाइनेंशियल ईयर 2012 में देख सकते हैं 15 मार्च और फिर सितंबर 2012, ठीक है, 6 सितंबर 2012, 2012 फाइनेंशियल ईयर उन्होंने डिविडेंड दिया था दो बार, एक बार मार्च में साढ़े नौ का और फिर 50 पैसे का, तो टोटल दस रुपए का डिविडेंड 2012 में दिया था। तो एक कंसिस्टेंट डिविडेंड है या नहीं देखते हैं। 2013 में उन्होंने फिर से दो बार डिविडेंड दिया, नाइन रुपीज सेवेंटी पैसा और फोर रुपीज थर्टी पैसा, तो टोटल फोर्टी नाइन रुपीज का डिविडेंड आया। फिर 2014 में देखिए एक बार डिविडेंड आया, सिर्फ एक बार डिविडेंड आया, जनवरी 17 2014 ये एक्स डेट है उस समय में, और ट्वेंटी नाइन रुपीज का डिविडेंड था। फिर 2015 ट्वेंटी रुपीज सेवेंटी पैसा का डिविडेंड। फिर 2016 में आप देख सकते हैं ट्वेंटी सेवन रुपीज फोर्टी पैसे का डिविडेंड। तो डिविडेंड अच्छा खासा आ रहा है, कॉन्सिस्टेंट आ रहा है। 2017 में सिर्फ मार्च के महीने में ही आप देख सकते हैं, एक बार 14 मार्च और फिर 27 मार्च, दो बार डिविडेंड आया और दोनों डिविडेंड को अगर आप ऐड करेंगे तो नाइनटीन रुपीज नाइनटी पैसे का डिविडेंड आया। 2018 में डिविडेंड आया, 2019 में, 2020 में डिविडेंड आया। आप यहाँ पर देख सकते हैं ये मार्च 2020 में बारह रुपए का डिविडेंड, ये बिल्कुल वो वाला समय था जब बिल्कुल वो कोविड वाली चीज आई ही हुई थी और उस समय में लॉकडाउन होगा नहीं होगा सब डिस्कशन चल रहा था। फिर जो फाइनेंशियल ईयर 2021 है, तीन बार डिविडेंड आया है और ये तीनों डिविडेंड मिलकर सोलह रुपए का डिविडेंड है। फिर पिछला फाइनेंशियल ईयर सत्रह रुपए का डिविडेंड, नौ रुपया, पांच रुपया और तीन रुपया, सत्रह रुपए का डिविडेंड आया है। और अभी जो फाइनेंशियल ईयर चल रहा है, ठीक है, वहां पर नवंबर के महीने में पा-, पंद्रह रुपए का डिविडेंड और अभी बहुत रिसेंट में फरवरी के महीने में पांच रुपया पच्चीस पैसे का यहां पर डिविडेंड ऑलरेडी आ चुका है। और पिछले कुछ सालों का अगर हम हिस्ट्री देखें तो फाइनल डिविडेंड भी आ रहा है। अब फाइनल डिविडेंड यहां आएगा या नहीं अभी तक हमको पता नहीं है, लेकिन बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स बाद में क्या डिसाइड करते हैं, क्वार्टर फोर के जब रिजल्ट्स आएंगे तब हमको पता चलेगा। आगे बढ़े उससे पहले दोस्तों आप हमारे Telegram ग्रुप को भी एक्सप्लोर कर सकते हैं, जहां पर हम personal finance, financial freedom, passive income, mutual fund और स्टॉक एनालिसिस के बारे में बात करते रहते हैं। 3300 से ज़्यादा की कम्युनिटी है यहाँ पर, मुझे उम्मीद है आपको वैल्यू भी जरूर मिलेगी। मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी हुई है। अब ये जो डिविडेंड्स हैं इनको मैंने ग्राफ में प्लॉट किया हुआ है कि कैसी डिविडेंड की ट्रेजेक्टरी रही है, और आप यहाँ पर देख सकते हैं डिविडेंड जो है हर साल आया जरूर है, लेकिन डिविडेंड का जो पीक जो था 2014 में, 16 में, वो पीक से अभी हम बहुत दूर हैं। 2017-18 में आप देख सकते हैं कैसे ये ग्राफ जो है नीचे की तरफ जा रहा है, आप यहां देख सकते हैं। और फिर आप 2020-21 से देख सकते हैं फिर से थोड़ा सा ऊपर की तरफ जा रहा है। इसीलिए यहाँ एक इंपॉर्टेंट चीज है कि Coal India का Business परफॉर्मेंस भी समझना। देखिए हम यहाँ देख रहे हैं, खासकर 2017-18 में आप देख सकते हैं कि जो डिविडेंड है वो ग्राफ यहाँ पर नीचे हुआ है। ये Coal India का यहाँ पर डेटा है और मैं यहाँ पर जो लॉन्ग टर्म का जो profit and loss statement है वो आपके साथ डिस्कस करता हूँ। ये जैसे नेट profit है, आप देखिए 2014, ठीक है, जब बहुत अच्छा डिविडेंड मिला था, 15,000 करोड़ का profit था। फिर 2018 और 17 उस समय में देखिए, ये देखिए ये 2018 का डेटा है। 2018 में प्रॉफिट्स देखिए 7,000 करोड़ हो गए। सिर्फ 4 साल पहले आप देख सकते हैं मार्च 2014 में 15,000 करोड़ का profit था और डिविडेंड भी बहुत जबरदस्त आया था। और सिर्फ 4 साल में आप देखिए प्रॉफिट्स आधे हो गए, 7,038 करोड़ हो गए और डिविडेंड भी यहां कम हो गया। तो एक चीज बिल्कुल समझना है, Coal India का प्रॉफिट्स आता रहेगा तो डिविडेंड भी बढ़ता रहेगा, ठीक है। अब हम आते हैं अभी क्या चल रहा है, ठीक है। पिछला फाइनेंशियल ईयर कंपनी ने बहुत ही अच्छा profit किया हुआ था। आप देख सकते हैं यहां पर 17,000 करोड़, देखिए 17,000 करोड़ से ऊपर का profit पिछले फाइनेंशियल ईयर में उन्होंने किया हुआ था, ठीक है। और पिछले फाइनेंशियल ईयर में हमने देखा भी 17 रुपए का डिविडेंड आया था। आप देख सकते हैं यहाँ पर ये 2022 का 17 रुपए का डिविडेंड, 9 रुपया, 5 रुपया, 3 रुपया करके 3 बार डिविडेंड आया हुआ था। अब हम बात करते हैं अभी के फाइनेंशियल ईयर में कैसा profit चल रहा है और यहां पर आप बिल्कुल सरप्राइज हो सकते हैं। ये देखिए, ये Coal India का लेटेस्ट, देखिए जनवरी 31 को जो ये रिजल्ट आया था, बिल्कुल लेटेस्ट जो है 9 महीनों का कैसा प्रॉफिट्स आए हैं वो मैं आपको मैं यहाँ बता रहा हूँ। ये है पीरियड एंडेड, देखिए ये 2021 और 2022 को कंपेयर किया जा रहा है। मैं यहाँ सिर्फ प्रॉफिट्स ही आपको बताऊंगा। प्रॉफिट्स यहाँ पर आप देखिए इस बार रिकॉर्ड 22,597 करोड़ का profit हुआ है। मतलब 9 महीनों में जो प्रॉफिट्स हुआ है कोल, Coal India का इस फाइनेंशियल ईयर में, वो पुराने जितने भी जो फाइनेंशियल ईयर है उनके रिकॉर्ड उससे ज्यादा यहां पर profit किया हुआ था। अभी जो समय चल रहा है Coal India के लिए बहुत ही अच्छा चल रहा है। पिछली बार देखिए 9 महीनों में इतना अच्छा डिविडेंड भी था, खैर देखिए 9 महीनों में 10,600 करोड़ का profit था, इस बार ऑलरेडी 9 महीनों में 22,000 करोड़ का profit आ चुका है। और फिर आगे देखते हैं, अभी जनवरी फरवरी मार्च तो चल ही रहा है, फिर अप्रैल मई में भी एक्सपेक्ट, जब भी रिजल्ट आएगा तो एक्सपेक्ट हम कर सकते हैं कि जो है प्रॉफिट्स बढ़े, तो प्रॉफिट्स बढ़ेंगे तो इन्वेस्टर्स को डिविडेंड का एक्सपेक्टेशन रह सकता है। तो अभी का जो फाइनेंशियल ईयर है अच्छा चल रहा है और हमने ऑलरेडी देख लिया है, एक तरीके से झांकी जैसा देख लिया है, बीस रुपया पचास पैसे का दो डिविडेंड ऑलरेडी मिल चुके हैं। फिर देखते हैं फाइनल डिविडेंड यहाँ पर आता है या नहीं आता है, क्या वो जो 29 का जो रिकॉर्ड है वो टूटेगा या नहीं, वो फिर हमको पता चलेगा कब, बाद में पता चलेगा। तो ये हमने डिविडेंड के बारे में बात की। अब हम बात करते हैं as a long term investor आपका कैसा Coal India में आपका कैसा एक्सपीरियंस रहा होगा, ठीक है। तो ये जैसे जनवरी 12 अगर आपने लॉन्ग टर्म इन्वेस्ट किया है, बहुत पहले, बहुत इन्वेस्टर्स ने शायद इन्वेस्ट नहीं भी किया होगा, तो उस समय में शेयर प्राइस एक्चुअली में तीन सौ रुपए के आसपास था और अभी आप शेयर प्राइस देखेंगे 222 के पास में है। मतलब ये जो 11 साल है इन्वेस्टर्स को सिर्फ Coal India में जो इन्वेस्ट करके उनकी वेल्थ एक्चुअली में नहीं बनी है। भले ही कंपनी ने 15,000 करोड़, 7,000 करोड़ प्रॉफिट्स बहुत किए हुए हैं, लेकिन शेयर प्राइस नहीं बढ़ा है। अगर एक लाख रुपए उस समय में आपने इन्वेस्ट किए होते फॉर एग्जांपल, तो 333 शेयर आसपास आपको मिल रहे होते। तो हर साल आपको डिविडेंड तो जरूर मिला होता। ये मैंने एनालिसिस यहाँ पर की हुई है। जैसे पहले साल 3333 रुपीस का डिविडेंड, फिर 4667, ऐसे ही करके आपको हर साल डिविडेंड मिला ही होता। अभी के फाइनेंशियल ईयर में देखिए 6750 रुपीस मिल गया होता, फिर पिछले फाइनेंशियल ईयर में 5667 रुपीस मिल गए होते। तो टोटल नेट लेट एक लाख रुपए में शेयर प्राइस तो नहीं बढ़ा है, लेकिन सिर्फ डिविडेंड से इन्वेस्टर ने 65,000 रुपीस कमा लिए होते हैं, ठीक है। तो 65,000 भी अब हम देखते हैं कि क्या ये ठीक आंकड़ा है, अच्छा आंकड़ा है या नहीं आंकड़ा है, वो हम समझते हैं। तो देखिए एक लाख रुपए इन्वेस्ट किए, आपका जो रिटर्न है वो तो अभी 74,000, क्योंकि नेगेटिव रिटर्न आया है इस बार, वो मैंने यहाँ कैलकुलेट किया तो रिटर्न नेगेटिव है। डिविडेंड कितना है, 65,000 रुपीस का डिविडेंड है यहाँ पर। तो टोटल नेट नेट एक साल में इन्वेस्टर ने कमाए हैं one lakh thirty nine thousand fifty, एक लाख चालीस हजार के आसपास। तो नेट नेट अगर आप देखेंगे तो एक 3% का यहाँ पर डिविडेंड इंक्लूड करके, अगेन मैं यहाँ टैक्सेस इंक्लूड नहीं कर रहा हूं, डिविडेंड इंक्लूड करके इन्वेस्टर्स को 3% का यहाँ पर रिटर्न मिल रहा है, जो कि बहुत अच्छा रिटर्न नहीं कहा जाएगा। लेकिन देखिए इन्वेस्टिंग बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज होती है। 2016, 17, 18 में जो कोल है, फिर जो थर्मल पावर है, उसको बहुत क्रिटिसाइज किया जाता था, ईएसजी बहुत ज़्यादा चल रहा था। बाद में ये कोविड को लेकर और फिर बाद में इन्फ्लेशन बहुत ज़्यादा बढ़ने लगा और एनर्जी कॉस्ट बढ़ने लगा, तो फिर लोगों को पता चला कि कोयले की एक्चुअली में ज़रूरत है। तो थर्मल पावर प्लांट्स जो है उसका और ज़्यादा वो लोग फोकस में आए, खासकर 2021 में, 2022 में जो यूरोपियन नेशन जो थे, जो एक्चुअली में ईएसजी और फिर जो रिन्यूएबल पर बहुत ज़्यादा फोकस कर रहे थे, उनको पता चला नहीं अभी भी ज़रूरत है, बिल्कुल जो पुराने जो भी कोयला है उसकी ज़रूरत है, तो उन्होंने भी जो प्लांट्स हैं उनको भी खोलना शुरू किया हुआ था। तो अभी अगर आप देखेंगे जो रिजल्ट्स अच्छे आ रहे हैं Coal India के, जब हम बात कर रहे हैं, हमने देखा ऑलरेडी 9 महीनों का जो रिजल्ट जो आया है बाईस हज़ार करोड़ का उनका profit आया है। एक्सपेक्टेड है कि ये बढ़े। अब देखिए 10 साल में Coal India का शेयर प्राइस तो नहीं बढ़ा है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली यही ईएसजी का चक्कर हो सकता है या कोई भी चीज हो सकती है। पीई डी रेटिंग हुई है। पीई डी रेटिंग मतलब क्या, अर्निंग तो हो रही है उनकी। देखिए पीई उनका एवरेज 12 के आसपास में उनको मिला था, ठीक है। अभी आप pe ratio देखेंगे बिल्कुल 5 के आसपास में है। तो थियोरिटिकली, थियोरिटिकली जरूरी नहीं है ऐसा होगा, थियोरिटिकली अगर 12 का पीई है तो शेयर प्राइस एक्चुअली में डबल होना चाहिए, ठीक है, बट वो है नहीं। अभी हम रियलिटी में बात कर रहे हैं कि पी डी रेटिंग हो रही है। यहां पर इन्वेस्टर्स के अलग-अलग कंसर्न हो सकते हैं, जैसे कि कोयला या थर्मल चलेगा या नहीं चलेगा। लेकिन अगेन Coal India या कोयले की जरूरत तो है ही। भारत का 60% से ऊपर जो इलेक्ट्रिसिटी है, आप ये वीडियो देख पा रहे हैं, आपका मोबाइल चार्ज हो पा रहा है, तो इंटरनेट तो बाद की जरूरत है। सबसे पहले तो घर में बिजली आनी जरूरी है, और वो कैसे आ रही है, वो कोयले से ही बन के आ रही है भारत में 60% से ज़्यादा, ठीक है। तो अभी तो कोयले की जरूरत है ही। फ्यूचर का 2035-40 का देखा जाएगा तब रिन्यूएबल में कैसा ट्रांजिशन होता है, रिन्यूएबल पर है फोकस है, लेकिन अभी तो फिलहाल Coal India या कोयले की जरूरत तो है ही। लेकिन मार्केट उसको रिकॉग्नाइज कब करती है वो फिर टाइम ही बताएगा, फ्यूचर ही यहाँ पर बताएगा। आरओसी देखेंगे मजबूत है 54, रिटर्न ऑन इक्विटी मजबूत है, ऑलमोस्ट डेट फ्री कंपनी है, तो फंडामेंटल सब देखेंगे तो अच्छे हैं। pe ratio भी कम हुआ है, हम देख सकते हैं 11-12 का पीई से पी, पी डीरेट हुआ है, 4.7 हुआ है। तो यहाँ पर मार्केट की क्या सोच रहेगी अगले कुछ सालों में देखना बहुत ज़्यादा जरूरी रहेगा। उन्होंने लॉन्ग टर्म में तो वेल्थ क्रिएट नहीं की है, लेकिन आने वाले 5 साल में वेल्थ क्रिएट कर सकते हैं या नहीं, रिकॉर्ड उन्होंने प्रॉफिट्स करना शुरू किया हुआ है। बहुत ही यहाँ पर इंटरेस्टिंग होने वाला है जब हम Coal India को हम लोग एनालिसिस करेंगे अगले कुछ समय में। बट फिलहाल एक स्ट्रॉन्ग डिविडेंड कंपनी इस फाइनेंशियल ईयर में तो दिखाई दे रही है। लॉन्ग टर्म बहुत अच्छा एक्सपीरियंस नहीं रहा हो, लेकिन पिछले 2 साल जो इन्वेस्टर्स हैं उनका एक्सपीरियंस अच्छा हो सकता है और प्रॉफिट्स भी कंपनी कमा रही है। मुझे उम्मीद है वैल्यू मिली होगी आपको इस वीडियो से। धन्यवाद आपके टाइम के लिए। सब्सक्राइब जरूर करके रखिएगा। Thank you दोस्तों।
अगर कोई एक चीज के मैं बिल्कुल खिलाफ हूं तो वो है स्टॉक टिप्स। स्टॉक टिप्स सब जगह घूमती रहती है, सोशल मीडिया हो या फिर न्यूज चैनल्स हो, लेकिन अगर इन्वेस्टर का खुद का एक रिसर्च प्रोसेस हो जहां पर वो जानता हो कि कौन से रिसर्च टूल्स हैं, कैसे एनालिसिस की जाए और किस जगह से एनालिसिस की जाए, तो क्या होगा, वो अपना खुद का एक रिसर्च फ्रेमवर्क बना सकते हैं, जिसके बारे में हम बात करेंगे स्टॉक सिलेक्शन के कोर्स में। और ये कोर्स आपको एक बहुत बड़े डिस्काउंट में मिल रहा है, जहां पर आप अपने लॉन्ग टर्म wealth creation के लिए एक छोटा सा कदम उठा रहे हो एक सक्सेसफुल इन्वेस्टर बनने की तरफ।